ये dal chawal ना बहुत ही testy बने हैं। क्या आप भी ऐसे testy dal chawal सीखना चाहोगे? हम गरम मसाले का बिल्कुल भी यूज़ नहीं करेंगे। चलिए आपको सिखाई देते हैं। कुकर में डेढ़ कटोरी दाल लेके अच्छे से वॉश करेंगे। ऐसा कोई कंटेनर लेना है जो कुकर के अंदर आसानी से आ जाए। चावल यहाँ पे मैंने दो कटोरी लिया है, उससे भी अच्छे से वॉश किया है। अब दाल में डालेंगे एक कटा हुआ टमाटर, एक इंच अदरक, एक हरी मिर्च, तीन कटोरी जितना पानी। चावल में डालेंगे नमक, घी और चार कटोरी जितना पानी। ढक्कन बंद कर देंगे और इस तरीके से कुकर में रखकर तीन सीटी आने तक पकाएंगे। चावल में भी घी डालेंगे, उससे चावल खिले खिले बनेंगे और खुशबू भी बढ़िया आएगी। तीन सीटी आ गई है और कुकर भी ठंडा हो चुका है। ढक्कन खोलकर चेक करेंगे। देखिए कितना बढ़िया चावल बने हैं। दाल भी अच्छे से बॉईल हो गई है। दाल को ब्लेंड कर लेंगे और थोड़ा पतला कर लेंगे। दाल को उबाल आने के लिए रख देंगे। डालेंगे चीनी, नमक, हल्दी पाउडर, कड़ी पत्ता और अच्छे से मिक्स करेंगे। ये देखिए थोड़ी सी क्या देर हो गई, ये तो नीचे ही गिर गई। ये बहुत ही अच्छे से उबल गई है। अब दाल में तड़का लगेगा। उसके लिए लेना है एक टेबलस्पून जितना तेल, सरसों, कड़ी पत्ता, लाल मिर्च पाउडर, धनिया पत्ता। तड़का जाएगा सीधा दाल के अंदर। अब अच्छे से मिक्स करेंगे। नींबू का रस और धनिया जीरा पाउडर डाल के मिक्स करेंगे। अब dal chawal serve करेंगे। आप भी ये ना फॉलो करेंगे ना तो चावल भी खिले खिले बनेंगे और दाल भी testy बनेंगी।
भाई मज़ा आया।